गाइस पहली बार वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो थोड़ा एडजस्ट कर देना। यो हेलो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है यार। स्वागत है सभी का RP GURU GAMING YouTube channel में। मैं हूं आपका दोस्त RP GURU, स्वागत करता हूं मेरी छोटी सी और प्यारी सी यूट्यूब चैनल में। प्रीव्यू तो आपने देख ही लिया होगा, तो ये वीडियो मैंने कैसे बनाया वो आज आपको सिखाऊंगा। So don't waste time, let's start the video. तो गाइस सबसे पहले आपको VN ओपन कर लेना है और VN में जाके जो जो आपने इमोट किए हैं वो वीडियो ले लीजिए। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। उसके बाद जिस सॉन्ग पर आपको वीडियो बनानी है वो सॉन्ग भी ले लीजिए। मैं यहाँ से सॉन्ग भी ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद जहाँ पर आपको अपना नूब से प्रो बनना है वहाँ पर आप अपना थोड़ा सा भाग कट करके उसे स्लो कर दीजिए। मैं बताता हूँ आगे। इधर जाके गाइस आप अपना वीडियो का साइज़ ठीक कर लो, वरना वीडियो सही नहीं होगी। उसके बाद गाने पे बीट सेट कर दीजिए, वरना आपका इमोट बीट के साथ चेंज नहीं होगा। मैं बताता हूँ, वैसे बीट पर टैप करके बीट सेट कर दीजिए। उसके बाद जहाँ पर आपने एडम का स्लो मोशन किया था इमोट वाला, वहाँ पर आप उसके ठीक बाद प्रो वाला इमोट डाल दीजिए। जरा सा भी इधर उधर हुआ तो इमोट नहीं बैठेगा। Noob to pro transaction complete होने के बाद आप प्रो वाले इमोट को थोड़ा सा स्लो कर दिए, जिससे कि वो ठीक लगे। गाइस मैं सारा इमोट लेना भूल गया था। आप शुरुआत में ही सारे इमोट ले सकते हैं या इधर आकर भी सारे इमोट ले सकते हैं, कुछ होगा तो नहीं, वैसे भी सभी इमोट लेने ही है बारी बारी से। मैं फिर से थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। सारे इमोट ले लेने के बाद आपको स्टार्ट पॉइंट पे आ जाना है। इमोट के ऊपर दो बार क्लिक करने के बाद आपको स्क्रीन पर टैप करके इमोट को सेट कर देना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। उसके बाद वीडियो का जो भी पोर्शन आपको लेना है वो आप ले लीजिए और उसको स्लो फास्ट कर दीजिए। मैं आगे बताता हूँ कैसे करना है। स्लो फास्ट करने के लिए स्पीड बटन पर क्लिक करके उसके बाद सारे बीच में से सारे बटन रिमूव कर दिए लॉन्ग प्रेस करके, और आगे वाले डॉट को ऊपर और पीछे वाले डॉट को नीचे कर दीजिए, जिससे कि आपका स्लो फास्ट हो जाएगा। स्लो फास्ट करने के बाद वीडियो थोड़ा छोटा पड़े तो उसको बीट के ठीक नीचे एंड कीजिए, जिससे कि आपका इमोट ठीक बीट पे बदल जाए। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
सभी इमोट स्लो फास्ट हो जाने के बाद आप एंड में चले जाए और एंड वाले इमोट को थोड़ा लंबा रखें क्योंकि ये Alight Motion में थोड़ा क्रॉप हो जाता है। अब सेवन प्रोजेक्ट पर क्लिक करके एग्जिट हो जाओ और वापस प्रोजेक्ट के अंदर जाओ और पूरा देखो वीडियो को।
Barbie bailando en el balcón.
इसके बाद प्रोजेक्ट को फुल एचडी में एक्सपोर्ट कर दीजिए। उसके बाद Alight Motion ओपन कर लीजिए। Alight Motion ओपन करने के बाद मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा xml की, वो लिंक से आप प्रोजेक्ट डाउनलोड कर देना। डाउनलोड की हुई xml फाइल की इफेक्ट में जाके उसको कॉपी इफेक्ट कर देना। उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट बनाना, ध्यान रहे प्रोजेक्ट, अ, फुल स्क्रीन रहे। उसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके जो आपने वीडियो VN से एक्सपोर्ट किया है उसे ले लीजिए, उसको डुप्लीकेट लेयर कर दीजिए। उसके बाद ऊपर वाली लेयर का वॉल्यूम जीरो कर दीजिए जिससे वीडियो का वॉल्यूम ना बिगड़े। उसके बाद नीचे वाली लेयर पर क्लिक करके इफेक्ट में जाके पेस्ट इफेक्ट कर दीजिए। उसके बाद बैक आकर xml वाले प्रोजेक्ट की ऊपर वाली लाइन के इफेक्ट को कॉपी करके अपने वाले प्रोजेक्ट के ऊपर वाली लाइन पे जाके पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद ऊपर वाली लाइन पर क्लिक करके ब्लेंडिंग और ओपेसिटी में जाके लाइटन में जाके लाइट एंड डॉज कर दीजिए, जिससे कि आपके दोनों प्रोजेक्ट एक स्क्रीन पे दिखेंगे। उसके बाद इस वाले बटन पर जाके प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट कर दीजिए। वीडियो बनने के बाद एक बार इसको प्ले कर देना, जिससे पता चल जाए वीडियो सही है या नहीं। उसके बाद फिर से Alight Motion ओपन करिए और न्यू प्रोजेक्ट बनाइए। उसमें ये अपना प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट किया है वो प्रोजेक्ट को ले लिया, उसको थ्री डॉट पर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद बीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके बीट सेट कर दीजिए, जिससे हमें शेक इफेक्ट डालने में आसानी हो। उसके बाद बीट आने पर इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। ऐसा हर बीट पर कर दीजिए, जिससे कि हमें शेक इफेक्ट डालने में आसानी होगी।
उसके बाद डिस्क्रिप्शन में मैंने शेक इफ़ेक्ट की लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाके आप शेक इफ़ेक्ट डाउनलोड कर दीजिए, जिससे कि अप्लाई होने में आसानी होगी। उसके बाद सभी शेक इफ़ेक्ट में से एक शेक इफ़ेक्ट के <clears throat> इफ़ेक्ट को कॉपी कर दीजिए, जिससे कि हमारे उस वाले वीडियो में इफ़ेक्ट डालने में आसानी होगी। उसके बाद जो जो वीडियो के पार्ट है उसमें सभी में जाके इस इफ़ेक्ट को पेस्ट कर दीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। उसके बाद फिर से VN ओपन कर लीजिए और VN में जाके उस वाले प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कर दीजिए। इंपोर्ट होने के बाद वीडियो के ऊपर क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो पर क्लिक कर दीजिए। एक्सट्रैक्ट करने के बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके वीडियो की साइज़ बदल दीजिए। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसी वीडियो को दोबारा इंपोर्ट कीजिए और जैसा मैं कर रहा हूँ ठीक वैसा ही कीजिए। उसके बाद जहाँ पर कपड़े चेंज हो रहे हैं वहाँ पर एक की फ्रेम ऐड कर दीजिए। उसके बाद स्टार्ट पॉइंट पर आके दोबारा एक की फ्रेम ऐड करके वीडियो को जूम कर दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा वीडियो को सेट करके उसको डुप्लीकेट कर दीजिए। डुप्लीकेट करने के बाद दूसरे वीडियो को दूसरी तरफ ले जाके दूसरी की फ्रेम पर जाके उस वीडियो को दोबारा से दूसरी तरफ ले जाइए। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उस वीडियो को दोबारा इंपोर्ट कीजिए और उसको थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए और बीच बीच में ही रखिए और उसे एक बार प्ले करके देख लीजिए। उसके बाद वीडियो को एक्सपोर्ट कर दीजिए।